Zewa Airport की एक खास बाते आपको बताते हैं, देखे किस तरह का होने वाला है Zewa Airport तो आपको सबसे पहले हम बता दे, यहाँ पर लागत है, 29,650 करोड की लागत से यह तयार होने जा रहा है Zurich International Airport के तर्स पर यह बन रहा है और साथ ही, 6200 हेक्टेर में निर्मान कारी यहाँ पर किया जा रहा है इसके अलावा, 2024 में पहली उडान यहाँ से भरी जा सकेंगे जिया जो पहला फेज है, वो 2024 में पूरा होगा एपोर्ट में 5 रंदे होंगे और 2 टर्मिनल यहाँ पर होगा इसके अलावा, 178 विमान एक साथ खड़े हो पाएंगे यह गौर करने वाली बात है कि एक साथ 178 विमान यहाँ से खड़े हो पाएंगे यानि कि हैंगर कितना बड़ा होगा, आप यह अंदाजा लगा सकते है पश्यमी उत्तर प्रदेश पर सीधा असर करने वाला है यह यह भी समझने वाली बात है और इसलिए शायद विपक्ष यह कह रहा है कि यह सौगात चुनाव के मदे नजर दी जा रही है लेकिन यह ड्रीम प्रजेक्ट था आपको बता दे पश्यमी उत्तर प्रदेश के 30 जिलों से यह जुड़ेगा और ऐसे में यहां के लोगों के लिए कितना फायदे मंद होगा, पूरे इलाके में कनेक्टिविटी कितनी बेहतर हो जाएगी यह इससे समझा जा सकता है साथी साथ हरियाना के लोगों को भी इससे काफी सो विधाय मिलेगी जेवा एएपोर्ट से एक महिने पहले प्रदान मंत्री ने कुशी नगर में एएपोर्ट का लोकारपन किया देश के नागरी कुट्यान मंत्री जोतिरा दिति संधिया ने आज सक्से खास बाचीत में कहा कि उत्तर प्रदेश हवाई यातायात की राजधानी बनने वाला है बहुत जल्द अकेले उत्तर प्रदेश में 17 एपोर्ट होंगे इसकी खासियत जिस उत्तर प्रदेश में एक जमाने में केवल दो हवाई अड़े होते थे आज उस उत्तर प्रदेश में आठ हवाई अड़ों का लोकारपन प्रदान मंत्री जी के दवारा हो चुका है और नववा एरपोर्ट का शलिन्यास कल होने जा रहा है जिस उत्तर प्रदेश में केवल दो अंतर राष्टे हवाई अड़े होते थे उस उत्तर प्रदेश में आज आने वाले समय में पांच अंतर राष्टे हवाई अड़े बनने वाले हम लोग 17 का टार्गिट हमने अपने आपके लिए रखा है 17 हवाई अड़े उत्तर प्रदेश में अकेले तो उत्तर प्रदेश देश की राजधानी बनने वाली है हवाई अड़ों की शरंखला में और जहां तक जेवर का सवाल है इस हवाई अड़े से जहां 34,000 करोड उपय का निवेश किया जाएगा चौथे चरण में 7 करोड लोगों की यातायात की सुविदा की जाएगी इस एक एरपोर्ट के जरिए हमें पूरा विश्वास है कि ये भारत का नवरतन आने वाले समय में बनने वाला है केवल उत्तरप्रदेश का नहीं और एशिया का सबसे बड़े हवाई अड़े के रूप में यातायात की सुविदाया हमारे आम नागरिक को इस हवाई अड़े से पूर्ण रूप से मिलेगी और उसी के साथ आर्थिक प्रगती भी और उसी के साथ निवेश और रोजगार के अफसर भी सुर्जित हो पाएंगे एक लाख रोजगार के अफसर इस एक हवाई अड़े से सुर्जित हो पाएंगे आसपास के शेत्रों को मिलाकर और करीब साथ हजार करोड उपे का निवेश भी इस हवाई अड़े के इर्द गिर्द भी होगा जिसके आधार पर पूर्ण शेत्र का आसपास के पंद्र जिनों की आने वाला भविश्य पूर्ण रूप से परिवर्तित होगा एक विक्सित प्रदेश और विक्सित देश के भागीदारी में इस शेत्र की जन्ता रहीगा तो आपको बता दे जिवर एएपोर्ट के बारे में पहली उडान 2024 में यहाँ पर भरी जा सकेगी क्योंकि तब तक फर्स फेस कम्टीट हो जाएगा लागर 29,650 करवोड इसमें लगने वाला है जो फैलाब है 6,200 हेक्टियर का यहाँ पर फैलाब होने वाला है इसके अलाबा 5 रन्वे होंगे और 2 टर्मिनल होंगे 186 विमान यहाँ पर खड़े हो सकेगे